Now the next question is, which of the following is not the working mechanism of hydraulic dipper shovel? ठीक है, क्वेश्चन कहना चाह रहा है कि इनमें से कौन सा काम Hydraulic Dipper Shovel नहीं करता है। ठीक है, तो, अ, हम नेक्स्ट स्लाइड में देखते हैं और इसे समझते हैं, अच्छी तरह से समझेंगे इसे हम, कंसेप्ट को अच्छी तरह से लेते हुए। <clears throat> ठीक है, तो यहाँ आपको क्या दिख रहा है, ये कौन सा, कौन सा शोवेल है? क्योंकि इसका जो बकेट का जो डायरेक्शन है वो opposite to the direction of equipment, opposite to the direction of equipment. Equipment का डायरेक्शन कौन सा, ये है। बकेट का डायरेक्शन कौन सा, इस तरफ है, तो ये opposite to the direction of bucket हो गया। तो इस तरह के जो शोवेल होते हैं उसे हम बोलते हैं डिपर शोवेल। ठीक है, और अगर उसमें Hydraulic यूज होता है तो उसे हम क्या बोलते हैं, Hydraulic Dipper Shovel. इसलिए जो हमारा Rope Shovel होता है उसे भी हम डिपर शोवेल बोलते हैं, लेकिन अंतर क्या है उसमें, वो रोप से होता है ऑपरेट और ये Hydraulic से ऑपरेट होता है। ठीक है, तो ये हम, ये हमने समझ लिया। <clears throat> अब जो Hydraulic Dipper Shovel होता है इसके पास क्या होता है, इसके पास Crowding फोर्स होता है। क्यों Crowding फोर्स होता है इसके पास? Crowding फोर्स इसलिए होता है क्योंकि इसका डायरेक्शन देखिए बकेट का कैसा है, ऐसा है। तो ये क्या कर सकता है, ये ड्रैग तो कर नहीं सकता। ड्रैग मतलब क्या होता है, खींचना, खींच तो सकता नहीं। ये क्या करेगा डायरेक्टली, ये, ये क्या करेगा, ये जो माल या माल यहाँ पर पड़ा हुआ है, ब्लास्टेड, ब्लास्टेड माल जो पड़ा हुआ है, इसमें क्या करेगा, ये फोर्स लगाएगा, पुशिंग फोर्स। ठीक है, ये पुश करेगा, जो बकेट है अपना पुश कर देगा, माल के अंदर में घुसा देगा और वहां से क्या करेगा, बकेट को फिल कर लेगा। ठीक है, फिल करके रिट्रैक्ट करेगा, ड्रैग नहीं करेगा। ये Dragging क्या होता है, Dragging होता है खींच, pulling with excavation of material. ठीक है, कट, कट के साथ अगर पुल कर रहा है तो उसे हम बोलते हैं Dragging. लेकिन इस कंडीशन में Dragging, जो डिपर शोवेल है इसके, इसके कंडीशन में क्या होगा, ये Crowding करेगा। ठीक है, Crowding करेगा, पुशिंग फोर्स लगाएगा, पुशिंग फोर्स को ही हम लोग बोलते हैं Crowding. ठीक है, pushing force is equivalent to Crowding. तो पुशिंग फोर्स या, या Crowding के, Crowding फोर्स के जरिए ये अपना बकेट को फिल्ड अप किया। ठीक है, उसके बाद क्या किया, ये साइड में डिस्चार्ज कर रहा है। यहाँ, यहाँ हमें दिख रहा है कि यहाँ खड़ा है और ये साइड में डिस्चार्ज कर रहा है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, साइड लोडिंग। ठीक है, इसमें फ्रंट लोडिंग पॉसिबल नहीं है। लोग पूछते हैं इसमें फ्रंट लोडिंग क्यों, क्यों पॉसिबल नहीं है, तो फ्रंट लोडिंग इसलिए पॉसिबल नहीं है <clears throat> क्योंकि आगे में देखिए इसका हाई वॉल है, डंपर क्या खड़ा हो सकता है उस साइड में? डंपर खड़ा नहीं हो सकता। डंपर इस केस में खड़ा कहाँ कहाँ हो सकता है? डंपर इस केस, इस केस में खड़ा हो सकता है आपका इस साइड में खड़ा हो सकता है, या फिर इसके इस साइड में खड़ा रहेगा। ठीक है, राइट में या लेफ्ट में खड़ा रहेगा, और दोनों में ही नाइन्टी, 90 डिग्री से लोड होंगे, स्विंग, टर्न टेबल कह लो, ये स्विंग करेगा 90 डिग्री और डिस्चार्ज कर देगा कहाँ पर, डंपर पर डिस्चार्ज कर देगा। तो इस तरह के लोडिंग को हम लोग बोलते हैं साइड लोडिंग। तो इस केस में फिर साइड लोडिंग भी पॉसिबल है और बैक लोडिंग भी पॉसिबल है। बैक लोडिंग हम जनरली प्रीफर नहीं करते हैं, लेकिन बैक लोडिंग करना, करना पड़ जाता है कभी-कभी, सर्कमस्टेंसेस ऐसे क्रिएट हो जाते हैं opencast mines में जो कि साइड लोडिंग पॉसिबल नहीं है, रास्ता सही नहीं है, इसी के कारण हमें बैक लोडिंग कभी-कभी प्रीफर करना पड़ता है, जो कि हम प्रीफर करना नहीं चाहते लेकिन प्रीफर करना ही पड़ता है, नो ऑप्शन, ऑप्शन नहीं रहती उस समय। तो अगर पीछे में ये अगर डंपर खड़ा करना पड़ता है <clears throat> और ये जो बकेट है इसको फिल करके ये पूरा 180 डिग्री घूम के अगर डंपर पर लोड करेगा तब उसे हम बोलते हैं बैक लोडिंग। प्रीफर क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि इसमें टाइम बहुत ज़्यादा लगता है। ये आप देख रहे हैं पूरा ये 180 डिग्री घूमेगा, डिस्चार्ज करेगा लोड इस पर और फिर घूम के वहाँ जाएगा, फिर आएगा पूरा घूम के, तो ये साइकिल थोड़ा सा लंबा हो जाता है, इसमें टाइम फैक्टर हो जाता है और आप लोगों को जैसा पता है कि टाइम इज़ मनी, तो इसीलिए हम क्या करते हैं कि, कि हम बैक लोडिंग प्रीफर नहीं करते। हम ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करते हैं कि हमारा जो लोडिंग हो वो साइड लोडिंग, साइड लोडिंग के ज़रिए हमारा डंपर फिल्ड अप हो सके, ठीक है। तो in the in this case, in the case of deeper shovel, this is the deeper shovel, in this case our side load, side loading is possible and back loading is possible, ठीक है। नेक्स्ट स्लाइड हम देखते हैं। देखिए यहाँ पर, यहाँ पर भी थोड़ा अच्छा से दिखाया गया है, ये आपका Crowding फोर्स भी दर्शाया गया है इस स्लाइड में, ठीक है। इस स्लाइड में Crowding फोर्स भी दर्शाया गया है, दिख रहा होगा आपको यहाँ से, ये Crowding फोर्स दिख रहा है। तो इस ये ये जो पुशिंग फोर्स है, ये पुश के जरिए ये पुश करेगा इस साइड में और मटेरियल को फिल फिल करता है, तो इसी पुशिंग फोर्स को हम लोग Crowding फोर्स बोलते हैं, ठीक है। और उसके बाद पुश करके ये क्या करता है कि <clears throat> ये क्या करता है जिससे कि ये रिट्रैक्ट करेगा, ये भर तो लिया बकेट को अपना, तो पीछे खींचता है, तो उस केस में पीछे खींचना को क्या बोलते हैं, रिट्रैक्शन बोलते हैं, ठीक है, या रिट्रैक्टिंग बोलते हैं, रिट्रैक्टिंग, रिट्रैक्टिंग से Dragging नहीं बोलते हैं, खींचना, खींचना Dragging मीन्स भी खींचना होता है और रिट्रैक्टिंग मीन्स भी खींचना होता है, लेकिन विदाउट कटिंग ये हो गया रिट्रैक्टिंग और विथ कटिंग ये हो गया Dragging, ठीक है। तो Dragging किस केस में होता है, बैकहो शोवेल के केस में होता है, ठीक है। Hydraulic Back hoe Shovel के केस में क्या होता है, Dragging होता है, और पुलिंग, पुलिंग और Dragging इज सेम और Crowding और पुशिंग इज सेम, ठीक है। तो ये हमारा रिट्रैक्टिंग आप लोगों ने समझ लिया क्या होता है, रिट्रैक्टिंग कहाँ पे होता है, <clears throat> रिट्रैक्टिंग हमारा Rope Shovel में होगा और डीपर शोवेल में होगा, ठीक है। तो आशा करते हैं सब कुछ इसमें समझ गए होगा। बाकी पार्ट्स का तो हमने डिस्कस कर चुका है, इसके हम लोगों ने इसके बारे में डिस्कस कर चुका है बहुत अच्छी तरीके से, पूरे क्रॉलर माउंटेन का मैकेनिज्म समझा है कि उसमें दो Hydraulic मोटर्स वगैरह होते हैं, इसके बारे में भी सब कुछ बहुत अच्छी तरीके से हेवीली हमने इसके बारे में डिस्कस किया है। But this is a discussion class, और जो न्यू स्टूडेंट्स हैं उनके लिए उनके लिए यही यही कहना चाहूँगा कि एज अर्ली एज पॉसिबल जो अपकमिंग बैचेस होते हैं उनमें वो ज्वाइन करें और, और जितना हो सके वो कंसेप्ट को इनगल्फ करें अपने अंदर में, <clears throat> ताकि ना कि सिर्फ C I L, C I L sub subsidiary में वैकेंसी के लिए वो लायक हो सके, और अगर, अगर सी I L vacancy अगर सही, सही समय पर नहीं आती है तो लोग बैठे रहते हैं, तो ऐसा ना हो, वो इंटरव्यू के लिए भी जाएं ओपन कास्ट वगैरह में इंटरव्यूज़ वगैरह दें। और डेफिनेटली अगर आप इस कोर्स को ज्वाइन करते हैं तो इसमें तो हम फील्ड एक्सपीरियंस को बहुत अच्छी तरह से टैकल करके चलते हैं, साइड लोडिंग फ्रंट लोडिंग क्या होता है नहीं होता, और किस, किस तरह के कंडीशन में मशीनरी को अप्लाई किया जाता है, किस तरह से आपको वहाँ काम करना है, इसका पूरा ही हम लोग व्यू देते हुए चलते हैं इसमें। तो जो अपकमिंग बैचेस होते हैं आप उसमें ज़रूर ज्वाइन करें और अपने कंसेप्ट को इन्हेंस करें, ठीक है, रिगार्डिंग ऑल द एस्पेक्ट्स, ताकि आप हर चीज़ के लिए तैयार हो, ठीक है। <clears throat> हाँ, तो यह नेक्स्ट आपको दिख रहा होगा बैकहो सॉवेल, आपको आपको दिख रहा होगा पूरा फील्ड का फील्ड का ये ये पिक है, ठीक है। तो इसमें क्या आपको दिख रहा है, बैकहो सॉवेल में क्या अंतर है? जैसे कि उसमें था डीपर Hydraulic shovel में अंतर यह था कि वो जो उसका बकेट था वो opposite to the direction of equipment था, इस तरह था, ठीक है, इस तरह था। लेकिन इसका बकेट किस तरह है, इसका जो बकेट है वो आपको दिख रहा होगा कि इक्विपमेंट की तरफ है, ये देखिए इक्विपमेंट की तरफ इसका डायरेक्शन है, ठीक है, ये this is the direction of equipment and this is the direction of bucket, both are in the same direction, ठीक है। तो ये अंतर समझ में आ गया आपको कि जो डीपर शोवेल होता है उसमें इक्विपमेंट के उलट होता है बकेट का डायरेक्शन, और जो ड्रैग शोवेल होता है, पुल शोवेल होता है या फिर बैकहो शोवेल, तीनों इसी का नाम है, ड्रैग शोवेल, पुल शोवेल और Hydraulic Back- hoe Shovel, तीनों इसी का नाम है। ये क्या करता है, अपने बकेट को दूर फेंकता है और क्या करता है, ड्रैग करते हुए लेकर आता है, ड्रैग मीन्स पुल करते हुए लेके आता है और अपने बकेट को फिल करता है, और फिर टर्न टेबल के अलोंग ये मूव करेगा इस साइड में, और यहाँ दिख रहा है आपको यहाँ पर डंपर खड़ा, इस पर डिस्चार्ज कर देगा, ठीक है। तो 90 डिग्री ये मूव किया और डिस्चार्ज किया, तो इस कंडीशन में क्या बोलेंगे इसे हम, इसे हम बोलेंगे साइड लोडिंग, ठीक है। इस कंडीशन में हम इसे क्या बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे साइड लोडिंग। तो ये साइड लोडिंग के आ, मतलब करके ये ट्रक या फिर डंपर जो भी अवेलेबल है यहाँ पे उसको भर रहा है, ठीक है। और ये जो लोडिंग कर रहा है ये ये कौन से आ, मतलब कि आ, कौन सा स्ट्राटा है, ये टॉप मोस्ट स्ट्राटा है, इसे हम क्या बोलते हैं, एलुवियम सॉइल बोलते हैं, या फिर इसे जब आप फील्ड में जाइएगा तो इसे आप टॉप सॉइल भी बोलते हैं। टॉप, तो यहाँ पर क्या हो रहा है कि टॉप सॉइल की लोडिंग चल रही है, ठीक है, ये टॉप सॉइल की लोडिंग चल रही है, ठीक है। तो इसमें हमने देख लिया कि ये ड्रैग ड्रैग फोर्स के ज़रिए क्या कर रहा है कि कट कर कट कर रहा है और ट्रक को फिलअप कर रहा है, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पे देख लिया, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं, नेक्स्ट इसमें देखिए ये ये मैं आपको दिखाना चाह रहा था कि जैसा कि मैंने आपको बोला था कि जो ड्रैग शोवेल होता है, बैकहो शोवेल होता है या फिर पुल शोवेल भी इसे हम बोलते हैं, तो इसमें तीनों लोडिंग पॉसिबल्स है। कौन कौन से लोडिंग, एक फ्रंट लोडिंग पॉसिबल है, डंपर यहाँ पर खड़ा रहेगा तो आराम से यहाँ से ये कट किया, इसको स्विंग करने का भी जरूरत नहीं है, डायरेक्टली ये यहाँ से कट किया और उठा के इसका ऊपर मटेरियल डिस्चार्ज कर दिया। तो ये हमारी होगी फ्रंट लोडिंग, ठीक है, F R O N T, front loading, ठीक है। अगर क्या हुआ कि डंपर यहाँ खड़ा नहीं रह पा रहा है किसी कारणवश और इसको यहाँ ये ये बेंच तो चौड़ा रहेगा, ये बेंच तो काफ़ी चौड़ा रहेगा, ये थ्री डी में आप ऑब्जर्व कीजिए कि ये वाला इसी लेवल में रहेगा, इसी एलिवेशन पर रहेगा, तो ये चौड़ा रहेगा, तो साइड में यहाँ पर डंपर खड़ा रहेगा, ठीक है, यहाँ पर साइड में डंपर यहाँ पर खड़ा रहेगा, तो ये क्या करेगा, नब्बे डिग्री टर्न टेबल के अलोंग मूव करके और इस पर डिस्चार्ज कर देगा, ठीक है, ये नब्बे डिग्री टर्न टेबल के अलोंग मूव करके इस पर डिस्चार्ज कर देगा। तो इस केस में इसे हम क्या बोलेंगे, इसे हम साइड लोडिंग बोलेंगे। बोथ साइड हो सकता है, या फिर इस साइड या डंपर है या फिर उसका बेंच का उस साइड में डंपर है, ठीक है। इस केस में क्या है कि आपका ये साइड लोडिंग भी पॉसिबल हो गया, ठीक है। अब हम देखेंगे बैक लोडिंग, ठीक है, ये हो गया आपका साइड लोडिंग नब्बे डिग्री घूम के किया, ठीक है। अब बैक लोडिंग देखते हैं हम।
बैक लोडिंग किस तरह पॉसिबल है? मान लीजिए कि बेंच के ऊपर ऐसे करके यहाँ पर खड़ा है, ठीक है, बैक लोडिंग इस केस में पॉसिबल रहेगा क्योंकि यहाँ से ये कट करेगा और ये पूरा 180 डिग्री मूव करेगा, पूरा 180 डिग्री यहाँ से मूव करके, चाहे इस साइड से मूव करके डाले चाहे फिर इस साइड से मूव करके इसमें डिस्चार्ज कर दे मटेरियल को। तो अगर डंपर को हम पीछे की डायरेक्शन में रखते हैं तो उसे हम बोलते हैं बैक लोडिंग, ठीक है, उसे क्या बोलते हैं back loading, B A C K back loading, ठीक है, बैक लोडिंग बोलते हैं पीछे के साइड, पीछे के डायरेक्शन में मूव करके 180 डिग्री पर अगर किया तो। तो सबसे अच्छा कौन सा लोडिंग हो गया? फ्रंट लोडिंग, क्योंकि इसमें क्या हुआ, कम, कम समय लगेगा, ठीक है, कम समय लगेगा। तो इसमें क्या होगा कि ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल को जो शिफ्ट, शिफ्ट, शिफ्ट भर में अगर हम लेते हैं तो शिफ्ट भर में ज़्यादा से ज़्यादा मटेरियल को ये क्या करेगा, डंप कर सकता है, या फिर अगर कोयला है तो उसको डिस्चार्ज कर सकता है, ठीक है, कन्वेयर, कन्वेयर बेल्ट में या प्लांट में या कंज्यूमर जहाँ पे ले जाना चाहे उसे, ठीक है। तो ये हमारा बैक हो शॉवेल के रिगार्डिंग कंसेप्ट हुए, लोडिंग के रिगार्डिंग इसके, और हमने जाना कि कौन-कौन से फोर्सेस ये एग्जर्ट करता है, तो ये ड्रैग फोर्स एग्जर्ट करता है, ठीक है। Crowding, Crowding एक्शन ये, ये है ना करता नहीं, क्योंकि इसका, इसका जो बकेट होता है वो इक्विपमेंट की तरफ होता है, ये Crowding एक्शन कर ही नहीं सकता है, ठीक है। ये Crowding एक्शन करके भी क्या करेगा, ये बकेट तो फिलअप नहीं करेगा, ये किसी को ठेलने का काम कर सकता है लेकिन बकेट को भरने का काम नहीं कर सकता, ठीक है। Crowding एक्शन ये कर सकता है, इसके पास Crowding फोर्स है, because, because Crowding फोर्स है इसके पास, बट ये सिर्फ क्या कर सकता है, किसी को पुश कर सकता है, ठीक है, पुश कर सकता है, ये बकेट भर नहीं सकता ना, ये पीछे का जो पार्ट है ये Crowding फोर्स है इसके पास, ये पुश कर देगा, लेकिन क्या ये पुश करके बकेट को भर पाएगा? नहीं भर पाएगा, बकेट तो इसका इस साइड में है। तो ये पुल करके, ये ड्रैग करके जब ये दूर में बकेट को अपना पटकेगा, ये दूर में जब यहाँ पर अपना बकेट को पटकेगा, इसको पुश, मतलब पुल करते हुए ड्रैग करते हुए जब लेके आएगा तो इसमें मटेरियल भर जाएंगे, ठीक है। आशा करते हैं ये आपको समझ में आ गया होगा अच्छी तरीके से, ठीक है। हाँ, ये, ये लास्ट है, इसमें भी हम फोर्स हम देख लेते हैं कि कौन-कौन सा फोर्स इसमें एग्जर्ट करता है, और बकेट को हम लोग डिपर बोलते हैं, डिपर के द्वारा या बकेट के द्वारा, ठीक है। तो इसमें भी क्या है कि ये जो इसका बकेट का डायरेक्शन है वो उलट है, इक्विपमेंट का डायरेक्शन इधर है, बकेट का डायरेक्शन इधर है, ठीक है। तो इसमें भी Crowding फोर्स होंगे, ये भी क्या करेगा, क्राउड करेगा, ये पुश करेगा, इस साइड पुश करेगा, उसके बाद मटेरियल को भरेगा, और उसके बाद फिर ये भी साइड लोडिंग और बैक लोडिंग कर सकता है, ये साइड लोडिंग करेगा या फिर इस साइड से साइड लोडिंग करेगा, या फिर इधर में अगर डंपर खड़ा है तो ये बैक लोडिंग करेगा। फ्रंट लोडिंग नहीं कर, नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पर इसका हाई वॉल रहेगा, यहीं से तो मटेरियल उठाएगा, तो डंपर खड़ा कैसे करेगा वहाँ पर, ठीक है। तो ये आपको सब कुछ समझ में आ गया, बैक लोडिंग साइड लोडिंग का कंसेप्ट तीनों में मशीनरी में हमने देख लिया, और फोर्सेस भी देख लिए कि कौन सा बकेट किस तरह का फोर्स एग्जर्ट करता है, जो ड्रैग फोर्स, Crowding फोर्स, हम, हमें ये सब क्लियर, क्लियर हो गया है। तो इस क्वेश्चन को हम अब बस आसानी से हम कर सकते हैं इसे, ठीक है। तो इसमें सिंपल सा बात पूछा था कि Hydraulic Dipper Shovel का कौन सा, कौन सा working Hydraulic Dipper Shovel नहीं करता है, नॉट, ठीक है। कौन सा Hydraulic Dipper Shovel नहीं करता, तो वो क्या नहीं करता, तो वो क्या नहीं करता, वो Dragging नहीं करता, वो Dragging कर ही नहीं सकता है, ठीक है, वो ड्रैग नहीं कर सकता है। और, और तो वो, वो किसके माध्यम से भरता है अपने, अपने बकेट को, वो अपने बकेट को भरता है Crowding के माध्यम से, पुश करेगा, वो अपने बकेट को पुश करके भरता है, ठीक है।
तो ये आपका क्लियर हो गया। चलिए हम फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं।